जी ने जो कहा है मैं उस बात का सौ प्रतिशत समर्थन करता हूँ। कारण कि अगर हम जानवर बन जाएंगे तो देश के अंदर दो हज़ार सैंतालीस खतरनाक स्थिति में होगा, नुकसान देश का होगा। हालात ये है कि शफीकुर रहमान साहब या समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता या ओवैसी साहब के छोटे भाई जो खड़े हुए हैं, ये स्पष्ट तौर पे कहें कि हाँ देश के अंदर गड़बड़ी है, केवल एक धर्म के लोग जनसंख्या बढ़ाने पर विश्वास करते हैं। मैं भी कहना चाहता हूं युवाओं से, अरे साइंटिफिक के चक्कर मत पड़ना, खूब करो, सब भगवान की देन है, परंतु तरीके से करना, घर में दाने होने चाहिए। अब दाने तुम्हारे घर में नहीं और अम्मा चली भुनाने, दिक्कत तो आएगी। आप खूब करो, किसने रोका है, परंतु देश के कानून को मानना पड़ेगा। जब देश का कानून नहीं, मैं बता रहा हूं सर, हम दो हमारे दो का नारा लगाते लगाते सर अहमद था ना 1977 में इमरजेंसी के समय पकड़ पकड़ के हिंदुओं की नसबंदी रात को इंदिरा गांधी जी सपने में आई थी, सारा काम उस समय कर गई थी।
पर देश में तो कोई कानून ही नहीं है ना, कोई कानून नहीं है, नारा है वो एक।
एक बार और करवा के देख लो, इनका करवा के देख लो सिस्टम गोल। अगर नसबंदी करानी है तो नसबंदी इनकी भी उसी रेशो में होनी चाहिए थी जब देश में इमरजेंसी लगी।
ये आपका एक पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है। मेरे साथ तस्लीम रहमानी है। तस्लीम रहमानी जी जी जी, आपने अपने वक्त को लिया, आपने पांच सेकंड ऊपर लिया तस्लीम रहमानी, अब आपके साठ सेकंड है।
गलत तो हमारे साथ हुआ।
कई सारे सर्वेज आ चुके हैं, कई सारे ओपिनियन आ चुके हैं, क्या आपको लगता है ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड इशू है या आपको लगता है ये देश के लिए जरूरी है?
देखिए, आपने जो शुरू में कहा और पेनलिस्ट ने भी कहीं कहा, जनसंख्या का इशू नेशनल इशू है और साइंटिफिक इशू है, ये ना धार्मिक है ना पॉलिटिकल है। बदकिस्मती से 1976 में इंदिरा गांधी से लेकर आज तक इसे धार्मिक इशू बना के रखा गया। हमने कभी कोई कोशिश नहीं की, ना तो कानून लाने की कोई कोशिश की, बीजेपी ने नहीं की आठ साल, और राज्यसभा में बिल रखा, प्राइवेट मेंबर बिल रखा, उसे अडॉप्ट नहीं रखा।
कानून लाएंगे आप साथ देंगे?
बिल्कुल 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 मैं दूंगा, और इसलिए मैं ओवैसी साहब से और शफीकुर रहमान बर्क से इत्तेफाक नहीं करता, इसलिए कि हमको मालूम है, खुली आंखों से दिखाई दे रहा है, देश की बाउंड्रीज नहीं बढ़ रही है, जनसंख्या 2050 तक 170 करोड़ हो जाने वाली है, अगले साल एक, आज 141 करोड़ है, अगले साल 150 के ऊपर हो जाएगी।
बोलिए, यहां पर नहीं बोलेंगे कि किसी धर्म से जुड़ा हुआ मामला है।
जमीन तो नहीं बढ़ रही, पानी तो 70% लोगों के पास पीने के लिए पानी नहीं है। आज हमारे अर्बनाइजेशन जितना फास्ट अर्बनाइजेशन भारत का हो रहा है, दुनिया में किसी का नहीं हो रहा, और इस अर्बनाइजेशन में एग्रीकल्चर लैंड कम होती चली जा रही है। एग्रीकल्चर लैंड कम होगी तो खुराक खुराक कम हो जाएगी, पानी नहीं है, खुराक नहीं है, बिजली 24 घंटे की अवेलेबल नहीं है पूरे देश में। और ये अगर ऐसे ही बढ़ता चला गया, न किसी अल्लाह ने रोका है, न किसी भगवान ने रोका है। देश की नीति देश के लोग बनाए गए, देश के नौजवान ये बैठे यहाँ पर, इनकी तादाद 70 करोड़ है पच्चीस, पच्चीस साल के लड़कों की, और अगर 30 और 35 जोड़ दो तो ये देश जवान तरीन देश है, दुनिया का सबसे जवान देश है। 60 परसेंट ये 30 परसेंट की आ, हमारे 30 साल की उम्र का है।
तो इसको धर्म से क्यों जोड़ा जा रहा है?
इनको रोजगार चाहिए, इनको फ्यूचर चाहिए, इन्हें अभी 30 साल 40 साल जीना है आगे।
इसको धर्म से क्यों जोड़ ना ना इसको धर्म से क्यों जोड़ा जा रहा है? जब योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि अगर एक वर्ग की जनसंख्या बढ़ेगी तो अराजकता बढ़ेगी, इसको धर्म से कैसे जोड़ा जा रहा है? योगी ने तो जोड़ा नहीं किसी धर्म से, योगी ने तो किसी धर्म से जोड़ा नहीं था।
यही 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 मसला है देश का, यही मसला है। योगी जी हों या इस किस्म के जितने लोग हैं, भले ही वो मुख्यमंत्री बन जाए, लेकिन जब वर्ग
ठीक है,
नहीं
विशेष
मैंने आपको रोका नहीं,
मतलब आप
की बातें करते हैं, वर्ग
आपने दो मिनट बोला।
पॉपुलेशन कंट्रोल बिल का समर्थन,
सूरजपाल सिंह अम्बू,
विशेष की बातें करते हैं
आप पॉपुलेशन
सूरजपाल अम्बू
तो वो सीरियस नहीं होते।
कंट्रोल बिल का समर्थन करेंगे।
जी कर रहे
सीरियस मैं तो मैं तो करूंगा, मैं तो
आप पॉपुलेशन आप करेंगे आप करेंगे।
ये
अरे आई एम भाई,
करूंगा, मैं
मान रहे वो,
आप करेंगे क्या?
साइंटिफिक टेम्परामेंट है, मैं
भारतीय जनता पार्टी ने
आप करेंगे क्या?
करूंगा,
मान रहे वो, मान रहे वो,
आप करेंगे क्या?
मैं करूंगा, मैं
हो गया।
मैं मेरा
करूंगा।
समाजवादी पार्टी करेगी
आप तो
मैंने राकेश
क्या?
इनकी तरफ आ गए ना, आप
से कहा था, मैंने
आप सुनिए,
तो, आप तो,
राकेश सिन्हा से कहा कि बिल को ठीक करो।
आपका धन्यवाद
आप, आप तो इनकी तरफ आ गए ना,
आप मेरी सुन लीजिए।
आपका धन्यवाद
बात खत्म हुआ।
नहीं
जी जी जी,
आपका धन्यवाद।
नहीं, मैं तरफ की
ओवैसी साहब,
इनको, इनको, इनको आने दीजिए।
बात नहीं, हमको देश की तरफ खड़ा होना है।
बीजेपी सरकार ने दिसंबर 2020 में सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दिया कि हम टू चाइल्ड पॉलिसी के खिलाफ हैं। 2 अप्रैल 2022 को प्राइवेट मेंबर बिल पे हेल्थ मिनिस्टर ने जवाब दिया कि हम तो टू चाइल्ड पॉलिसी के खिलाफ हैं और हमारी जो पॉपुलेशन है वो स्टेबलाइज दौर में आ चुकी है।
चलो अगर आ गए तो अगर आ गया तो आ गया तो समर्थन करेंगे क्या?
तो जब बीजेपी नहीं चाह रही तो ये कौन से भी ये बताइए बीजेपी के खिलाफ खड़े हैं?
नहीं, आप चाह रहे नहीं चाह रहे, आप,
आप चाह रहे हैं।
दिल जब देखिए, जब कंट्री के लोगों ने सेल्फ रेगुलेशन के साथ ही स्टेबलाइज दौर में आ गए तो अब आप इसको कानून
आप चाह रहे नहीं चाह रहे, सेल्फ रेगुलेशन।
अरे तस्लीम रहमानी कह रहे हैं, आप क्यों नहीं कहते
बनाने की जरूरत नहीं है।
नहीं नहीं,
सर? आप जब तस्लीम
जी जी
2021 में, नहीं नहीं एक मिनट अभीश,
रहमानी साहब कह रहे हैं तो आपको समर्थन करना चाहिए।
ठीक है ठीक है ठीक है। शिवम
2021 में बीजेपी
वह तो
त्यागी, शिवम त्यागी, अब अब
ने यूपी
ये तो कमाल
आप, अब
में लॉ
हो गया।
अब अब आप शांत, अब शांत।
कमीशन का गया, उसको रिजेक्ट क्यों किया?
मतलब बीजेपी कह रही है नहीं होना चाहिए और अम्मू जी कह रहे हैं होना चाहिए,
इसलिए मैं कह रहा हूं पॉलिटिकल इशू बना रहे हैं आप।
अच्छा ठीक,
मगर तस्लीम रहमानी कह रहे हैं,
और हम और
नहीं नहीं, मैं तो
देश की सबसे बड़ी
देश कह रहा है कि
मैं मैं
breaking न्यूज है, तस्लीम
स्टेबलाइज हो गया, तस्लीम रहमानी साहब कह रहे हैं होना
कहता रहूंगा और मैं
रहमानी कह रहे हैं।
चाहिए, तो
मुझे मुझे ऑडियंस
बीजेपी के खिलाफ
कमाल हो गया।
के पास भी जाना है। एक सेकंड, शिवम त्यागी
बोलूंगा जो 2021 में लॉ कमीशन का आने के बावजूद नहीं ले गए।
तस्लीम रहमानी और इनकी बाइट ना रिकॉर्ड करके NEWS18 अपने शो में रख ले, जिस दिन कानून आ जाएगा ना उसी दिन पलट जाएंगे और कहने लगेंगे कि ये देखिए मुसलमानों के साथ बड़ा अत्याचार हो रहा है।
ये तो आपका बहुत पुराना तरीका है, ये बहुत पुराना तरीका है।
ये लिख के ले लीजिए, मैं अभी बता रहा हूं आपको, क्योंकि इनको पता है अभी सिर्फ बात हो रही है, जिस दिन कानून आने लगेगा
आप किसी तरह से, मैं आपको सेटिस्फाई,
रहमान साहब एक सेकंड।
ना उसी दिन सबसे पहले रोने वाले यही लोग होंगे। इस देश में जब तक कोई भी इशू पॉलिटिकल इशू नहीं बनेगा वो ठीक नहीं होगा।
बिल्कुल गलत है ये।
और मैं एक और चीज कहना चाहता हूं, ये एआईएमआईएम वाले बड़े कहते हैं कि देश संविधान से चलेगा। संविधान के धारा अनुच्छेद 7 में लिखा हुआ है, शेड्यूल 7 में, कि family planning and population control is required for this country. तो चलो सर संविधान से।
हम कब मना कर रहे हैं?
अभी तो कह रहे थे कि नहीं है, नहीं मानेंगे नहीं,
आपका आपका
जी जी जी
बीजेपी मना कर रही है, वो हाँ कर रही है।
अरे सर आप आप बताइए
अरे
एक मिनट,
मुझे, आपका मंत्री ने आपका मंत्री और
संविधान कह रहा है बात खत्म, तो आने दीजिए।
जी जी, एक हमने, हमने देखा, एक
बीजेपी क्यों झूठ बोल रहे हैं
चलो
शिवम त्यागी ने
सर मेरा, मेरा
कोर्ट में जाके?
बात को बोला,
कहा मंत्री, मैं खुद
सर
एक शिवम त्यागी,
मंत्री नहीं हूं अभी।
बीजेपी
चलो भाटी साहब समर्थन करेंगे।
एक सेकंड, शिवम त्यागी ने एक एक करके सब लोग बोले तो सबके विचार जाएंगे।
सर हाँ
आप राजकुमार भाटी, शिवम त्यागी ने बोला कि डिसबैलेंस जब होता है सोसाइटी के अंदर, अगर एक वर्ग की जनसंख्या बढ़ती है, हमने झारखंड के कई इलाकों में देखा जहां शुक्रवार की छुट्टी कर दी गई जो कि संविधान के बेहद खिलाफ था, वहां पे भगवान, वहां पर प्रेयर के अंदर हाथ जोड़ने मना कर दिए गए क्योंकि वहां कहा गया कि मुसलमानों की तादाद ज्यादा हो गई है इसलिए ऐसा करना पड़ेगा। क्या आपको लगता नहीं है कि वक्त आ गया कि जनसंख्या पर पॉलिटिकल पार्टीज भी एक बड़ा स्टैंड ले?
देखिए, जे जितना गंभीर ये विषय है और जिस गंभीरता के साथ इस पर चर्चा होनी चाहिए, भारतीय जनता पार्टी उसके प्रति गंभीर नज़र आती नहीं है। आपके पैनल में बीजेपी के दो समर्थक हैं, दोनों के दोनों ने केवल मुस्लिम समुदाय पर निशाना साधा, व्यंग किए हैं, हंसी हंसी मजाक किया है, कोई गंभीरता से कोई बात की नहीं है।
जनसंख्या बढ़ाने वालों पर बोलना मना है क्या?
और जो अभी साथी बता रहे थे, लोकसभा का भी जवाब है स्वास्थ्य मंत्री का कि हमारा परिवार नियोजन का कार्यक्रम लाने का कोई अभी इरादा नहीं है भारतीय जनता पार्टी के।
पर आपको लगता है डिसबैलेंस ऑफ डिसबैलेंस ऑफ जो पॉपुलेशन होता है, क्या आपको लगता है वो वाकई हानिकारक है, जैसे झारखंड में हुआ?
देखिए सुनिए, मैं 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 बोल रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, ईमानदारी से बता रहा हूँ, गंभीरता के साथ बता रहा हूँ।
जी, क्योंकि कश्मीर में हुआ, कश्मीरी हिंदुओं को बाहर निकाल दिया गया।
भारतीय जनता पार्टी अगर इस समस्या के प्रति गंभीर होती तो अब तक माननीय मोदी जी आठ साल उन्हें शासन में हो चुके हैं, कोई बिल लेके आते। पहली बात।
आप साथ देते, आप उस बिल का साथ देते
दूसरी बात, हम हंड्रेड परसेंट साथ देंगे आबादी का नियंत्रण करना देश की तरक्की के लिए।
जैसे सीए में साथ दिया था।
देखिए अमीश जी, आप तो कम से कम गंभीर रहो, आप तो एंकर हो।
मैं तो गंभीर ही हूं, मैं तो एंकर हूं, सभी गंभीर हूं।
सीए सीए सीएए एक गैर संवैधानिक कानून था, गलत कानून है, संविधान के विरोधी कानून है।
आपने सीए में जैसे साथ दिया था वैसे ही साथ देंगे। कैसे? सुप्रीम कोर्ट ने तो रोक नहीं लगाई उस कानून पे।
ये कुछ भी उलझुल करेंगे। ये कृषि बिल भी लेकर आए थे, इन्हें थूक के चाटना पड़ा नहीं, वापस लेना पड़ा नहीं।
अभी से ये बार बार कह रहे हैं कि ये सीरियस नहीं है, बीजेपी की तरफ वाले सीरियस नहीं। अब क्या भाटी जी रोना शुरू कर दे, क्या हंसना भी गुनाह हो गया? एक चीज बताइए। और दूसरी बात, आप मुझे एक चीज बताइए, ये कहते हैं बीजेपी नहीं मानती।
रोने के दिन आपके आने वाले हैं, अब अच्छे दिन गए, अब रोने के दिन ही आएंगे।
सर मैं बीजेपी की बात ही नहीं कर रहा, मैं तो संविधान की बात कर रहा हूं। और सुनिए, ये कह रहे हैं कि मोदी जी बिल क्यों नहीं ले आते? अरे 2014 से मोदी जी बिल ही तो ला रहे हैं, बार बार सब बिल भी लाकर बाहर निकल आते हैं।
कहाँ लाए हैं?
इसका भी लेकर आएंगे, गारंटी से लेकर आएंगे, लेकिन ये अपना बयान याद रखना आप।
अरे आपके मेंबर को प्राइवेट मेंबर बिल आता है, उसको उसको भी नहीं।
ठीक है, मैं ऑडियंस से कुछ सवाल लेना चाहता हूं। कोई कौन सवाल पूछना चाहता है वो अपना हाथ खड़ा करे और सवाल पूछे। नहीं नहीं,
सर मेरा आपसे सवाल है कि जब बात जनसंख्या पे आती है तो हिंदू मुस्लिम क्यों करते हैं? ये तो पूरी देश की सवाल है।
केरला के केरला के मुसलमानों की प्रजनन दर उत्तर प्रदेश के सवर्ण हिंदुओं के प्रजनन दर से काफी कम है।
तीस सेकेंड।
ये स्वर्ण हिंदू क्या है?
कश्मीर के मुसलमानों की प्रजनन दर जो बिहार और सवर्ण हिंदू सवर्ण हिंदू वो है पंडित पंडित बनिए ठाकुर जाट, ये सब सवर्ण हिंदू हैं, ये पढ़े लिखे हैं, इनकी प्रजनन दर वो मुसल जो केरला का मुसलमान है उससे ज्यादा है, कश्मीर के मुसलमान से इनकी प्रजनन दर ज्यादा है।
ये स्वर्ण हिंदू क्या है? ये स्वर्ण हिंदू क्या है? ये स्वर्ण हिंदू क्या है? ये स्वर्ण हिंदू क्या है बताओ ना। ये स्वर्ण हिंदू और अरे अच्छा, टैक्स लगा दो, टैक्स लगा दो इन पर, कमाल करते हो। मतलब हिंदुओं में स्वर्ण हो गया और मुसलमानों में क्या हो गया?
अब आप बताइए ना, ये धर्म में है कहाँ, थोड़ी कहाँ है ये?
अच्छा ठीक है, ठीक है, अब कलीमुल, कलीमुल, कल कल अब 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 जवाब, जवाब से जवाब।
लेकिन आप लोग सुनने नहीं चाहते, जो सच्चाई है उस सच्चाई को
एक सेकेंड, एक ऑब्जेक्शन है सूरजपाल सिंह अम्मू की।
सर सर
आपने बोला स्वर्ण हिंदू।
सुनिए ना आप। जी, मैं सवर्ण हिंदू की बात कर रहा हूं और अनुसूचित, जी हाँ, जी हाँ,
जी ठीक है, हिंदुओं को आप स्वर्ण में बांटते हैं, यादवों में बांटते हैं, दलित में बांटते हैं, ओबीसी में बांटते हैं।
बताए हम क्या बांटेंगे?
ओके जवाब।
पिछड़ा वर्ग है, दलित वर्ग
मैं एक बात पूछना चाहता हूं सर,
एक सेकंड, एक सेकंड,
है, सवर्ण वर्ग है,
सर सर सर
एक सेकंड, एक सेकंड, एक
तीनों वर्ग है।
मैं एक बात पूछना चाहता हूं, हिंदुओं में नाई, तेली, ठाकुर, बनिया, ब्राह्मण, पंजाबी सब आ गए, मुसलमानों में जरा पांच सातों के नाम बता दो ना।
सेकंड, शांत बैठिए।
हम स्वर्ण हो गए, वो गरीब हो गए, वो दलित हो गए, हमको बांटने वाला कोई और नहीं, आप जैसे लोग हैं।
नहीं, तस्लीम रहमानी भी स्वर्ण है।
और रही है बात, आपने बहुत अच्छी बात करी, जब मुस्लिम बेटियां स्कूल जाने लगी, कॉलेज जाने लगी, तो प्रजनन दर घट गई। ये ये देश का प्रधानमंत्री कई बार कह चुका है कि मदरसे बंद करो और बच्चियों को कॉलेज और स्कूलों में भेजो,
तो मदरसे में कितने लोग जा रहे हैं?
जी जी
मदरसे
उत्तर प्रदेश में
शिक्षा
ठीक है,
में कितने लोग जा रहे हैं?
चौसठ परसेंट
शिक्षा अच्छी
चार परसेंट,
इसमें फॉलो दस
मिलेगी,
स्वास्थ्य सेवाओं का शॉर्टफॉल
सेकंड,
चार परसेंट,
है।
ठीक है।
शिक्षा अच्छी मिलेगी।
उत्तर
कलीमुल
इसमें फॉलो अप
प्रदेश में
आप अपनी टर्न पे बोलिए ना,
चार
चौसठ
अपनी
परसेंट जा रहे हैं।
परसेंट
टर्न टर्न पे बोलिए आप सर।
शिक्षा अच्छी मिलेगी।
शॉर्टफॉल है,
देखिए देखिए
ऐसे
इसीलिए वहां के पिछले अंदर
सर
ऐसे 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 नहीं हो
2.4 है।
देखिए
सकता, अपनी टर्न पे बोलिए।
घर में रहती है, लगे
शिवम,
ये irony
रहो,
एक सेकेंड,
irony of this country जिन लोगों ने अपनी महिलाओं को कपड़े पहनने की आजादी नहीं दी वो आज अपनी महिलाओं की शिक्षा के ऊपर ज्ञान दे रहे हैं।
चिंतन।
अरे अगर बुरके पर साथ दे दिया होता तो शिक्षा और बढ़ जाती, शिक्षा और बढ़ जाती तो जनसंख्या और कम हो जाती। ये हिपोक्रेसी मत फैलाया कीजिए। जहां महिलाओं को जरूरत है राइट्स की वहां तो देते नहीं, लेकिन जब तक आप जैसे लोग और पार्टी हैं, जब तक महिलाओं को चैन कहां से।
और सर ओवैसी साहब जो लिख के देते हैं वो बोलते हैं।
जो अभी जिनका ये बार बार जिक्र अमीश जी ले जा रहे हैं कि सांसद ने कह दिया, सांसद ने कह दिया, मैं उस बयान से कतई सहमत नहीं हूं।
वो सांसद भी अल्लाह की देन है।
ये राष्ट्रीय, अरे सुन ले अम्मू जी, लेकिन लेकिन आपने केवल शफीकुर रहमान बर्क का बयान पढ़ा, आपने साध्वी रितंबरा का नहीं पढ़ा जिन्होंने कहा कि हर हिंदू को छह बच्चे पैदा करने चाहिए। आपने शंकराचार्य वासुदेवानंद सरस्वती का नहीं पढ़ा जिन्होंने कहा कि हिंदू को दस बच्चे पैदा करने चाहिए।
आपको बुरा लगा होगा वो।
सर मैं तो पंद्रह कह रहा हूं, पंद्रह करने चाहिए, आजादी हमको भी दो।
आपने साक्षी महाराज का, साक्षी महाराज का नहीं पढ़ा, आपने यति नरसिंहानंद का नहीं पढ़ा जो कहते हैं आठ बच्चे पैदा करने चाहिए। ऐसे मूर्ख दोनों तरफ हैं
अच्छा, शफीकुर
हाँ मूर्ख
और दोनों तरफ के
रहमान भी मूर्ख है।
अरे
लोगों पर नियंत्रण होना
मूर्ख।
अरे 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 अरे,
चाहिए।
अच्छा,
जो
ये कैमरा फ्रेम में वाइड
शफीकुर रहमान,
राष्ट्रीय नीति के विरोधी,
करके लाई है भाटी जी का, अपने सांसद को मूर्ख बता रहे हैं।
शफी, शफीकुर रहमान मूर्ख है? शफीकुर रहमान मूर्ख है या आपने बोला?
मैं एक एक सवाल का जवाब दूंगा, किसी सवाल से किसी सवाल से ना कभी मुंह चुराता हूं ना कभी घबराता हूं।
हाँ, एक सेकेंड, मूर्ख। शफीकुर रहमान मूर्ख है जी। शफीकुर रहमान बर्क मूर्ख है जी जी जी।
मैं दे रहा हूं आपके बात का जवाब। शफीकुर रहमान बर्क ने यह कहा कि जब अल्लाह पैदा करता है जिसको, उसकी रोटी रिजक का भी इंतजाम करता है। किसी हिंदू से आप कहलवा देंगे, किसी संत से, योगी आदित्यनाथ से कह दिया, अरे सुन तो लीजिए,
वो संत है क्या?
बताओ, अब मूर्ख को भी जस्टिफाई कर
जी,
सुन तो लीजिए अमीश जी,
रहे हैं, अभी मूर्ख बता रहे
अभी आप
इतना गुस्सा,
थे उसको, अभी अब आप
मूर्ख कह रहे थे। नहीं नहीं,
इतना गुस्सा क्यों
जस्टिफाई कर रहे
देखो
होते हैं?
हैं।
गुस्सा नहीं, सवाल पूछा जाता है,
फंस गए, फंस गए, फंस गए बेचारे।
अरे तो मैं जवाब तो दे रहा हूं, मैं जवाब तो दे रहा हूं गुरुजी, जवाब तो सुन लीजिए।
सवाल आपको गुस्से वाले लगते हैं।
अरे आपने बड़ा मर्दानगी का काम किया, मूर्ख को मूर्ख कहा आपने,
किसी संत से, किसी महात्मा से कहलवा दो
बिल्कुल।
कहते क्यों नहीं हो?
कि बिना ईश्वर की मर्जी के हम पल रहे हैं, ये तो हर धार्मिक व्यक्ति मानता है,
कई मूर्ख के नाम दिए उन्होंने।
अरे क्या ये, वो धार्मिक व्यक्ति है।
चाहे हिंदू हो मुसलमान हो, सब मानते हैं।
जी जी जी, शिवम त्यागी।
भैया ईश्वर की मर्जी से तो पल रहे हैं, ये भी मैं मानता हूं, लेकिन लेकिन
मानते हो तो बर्क में और आप में क्या फर्क है
अरे आप
लेकिन लेकिन पैदा होने में पैदा होने में महिला पुरुष का भी एक हिस्सा है, और अगर अपने आप को थोड़ा बेहतर रख लेंगे तो ये देश बेहतर रह जाएगा।
फिर? आप में और बर्क में क्या फर्क है? अच्छा, ये दुनिया बिना ईश्वर की मर्जी के पे,
भाटी जी आप भी जानते हैं।
ये दुनिया बिना ईश्वर की मर्जी के बन गई, आप बता दो।
नहीं नहीं, बच्चे आपके भी, आपको भी पता है प्रोसेस। अब क्या मैं इसको बैठ के डिमॉन्स्ट्रेट तो करने से रहा।
आर पार में रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक।